motu और पतलू नामक दो अच्छे दोस्त एक छोटे से गांव में रहते थे। उनके गांव में एक जादुई पेड़ था, जिसका नाम था जादुई पेड़। यह पेड़ बहुत ही अद्भुत था, क्योंकि उससे कोई भी वस्तु मांगी जा सकती थी। एक दिन मोटू और पतलू गांव के पास जादुई पेड़ के पास गए। मोटू ने पेड़ से कहा, हे पेड़ भगवान, हमें भूख लगी है, कृपया हमें कुछ खाने को दो। पेड़ ने मोटू की मांग सुनी और उसके नीचे से एक बड़ा सालाद निकला। मोटू और पतलू ने उसे खा लिया और उनकी भूख बुझ गई। फिर वे जादुई पेड़ के पास गए और पेड़ से अन्य कुछ चाहने लगे। पेड़ ने उन्हें वे वस्तुएं भी दी जो उन्होंने मांगी। मोटू और पतलू ने जीवन में अधिक सुख समृद्धि की दुआ की और खुशी खुशी गांव की ओर लौट आए। एक और दिन गांव में एक बड़ा दुखी किसान आया। उसका फसलों में कीटाणुओं का प्रकोप हो गया था और वह बहुत परेशान था। वह जादुई पेड़ के पास गया और पेड़ से कहा, हे पेड़, मेरे पेड़ों को कीटाणुओं से बचाओ। पेड़ ने उसकी मांग सुनी और उसके पेड़ों पर जादुई चारा छिड़क दिया। कुछ ही दिनों में किसान की फसलें पुनः स्वस्थ हो गईं और वह बहुत खुश था। मोटू और पतलू ने भी देखा कि किसान को कैसे जादुई पेड़ ने उसकी समस्या का समाधान किया। उन्हें एक नई सोच आई कि यदि यह पेड़ इतनी अद्भुत चीजें कर सकता है तो शायद वह भी अपनी मदद कर सकता है। मोटू और पतलू ने फिर वहीं जादुई पेड़ के पास गए और उससे गांव की समस्याओं के बारे में बात की। पेड़ ने उन्हें समझाया कि जादुई शक्तियों का उपयोग समझदारी से होना चाहिए और उन्हें अपनी समस्याओं का समाधान स्वयं करना चाहिए। मोटू और पतलू ने पेड़ की सलाह मानी और गांव के विकास में मदद करने का निश्चय किया। उन्होंने मिलकर गांव में नल जल योजनाओं का निर्माण किया, बच्चों को शिक्षा प्रदान की और गांव को स्वच्छ बनाने के लिए प्रयास किया। जब गांव की स्थिति सुधारने लगी तो लोगों का आत्मविश्वास भी बढ़ गया और वे भी अपने समस्याओं का समाधान करने में सक्षम हो गए। इस प्रकार मोटू और पतलू ने जादुई पेड़ के सहारे गांव को खुशहाल बनाया और समस्याओं का समाधान किया। उन्होंने सिद्ध किया कि जादुई शक्तियों का इस्तेमाल समाज की सेवा में किया जाए तो यह वास्तव में एक सच्ची सफलता है।
Comment, share and subscribe my channel for cartoon video.